Hello everyone, this is jayesh umre and we are going to start lecture 46 in Java programming. Previous lecture में हम डिस्कस कर चुके हैं एक्सेप्शन हैंडलिंग के बारे में, साथ ही हमने डिस्कस किया था ट्राई कैच और मल्टीपल कैच के बारे में। इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे Nested Try ब्लॉक के बारे में। यदि हम वर्ड पे जाए तो यहाँ पर वर्ड है नेस्टेड, और नेस्टेड वर्ड को हम पहले भी प्रोग्रामिंग के अंदर देख चुके हैं। हमने जब स्टडी किया था फॉर लूप, उस समय हमने देखा था नेस्टेड फॉर लूप के बारे में। नेस्टेड फॉर लूप मीन्स जब फॉर लूप के अंदर यदि हम फॉर लूप को यूज़ करते हैं उसे हम लोग क्या बोलते हैं, नेस्टेड फॉर लूप। ठीक इसी तरीके से हमने स्टडी किया था नेस्टेड if के बारे में। मीन्स जब if condition के अंदर हम if condition को यूज़ करते हैं तो ये वाली if condition क्या कहलाती है, nested if condition. So nested से सिंपल सा मीनिंग निकलता है। नेस्टेड मीन्स जब किसी स्ट्रक्चर के अंदर उसी स्ट्रक्चर को यूज़ किया जाए उसे हम लोग क्या बोलते हैं, नेस्टेड। जैसे हमने x के अंदर x को यूज़ किया तो ये क्या कहलाएगा, नेस्टेड x। ठीक इसी तरीके से ट्राई के अंदर भी होता है। हम यहाँ पे क्या स्टडी करना है, Nested Try. जब हम ट्राई के अंदर ट्राई को यूज़ करेंगे उसे हम लोग क्या बोलेंगे, Nested Try. लेकिन आखिर Nested Try की ज़रूरत क्यों पड़ती है, ये भी सबसे बड़ा क्वेश्चन है। मान लीजिए कि आप एक ट्राई ब्लॉक को यूज़ करने वाले हैं, ओके। अब ये जो लाइन है इस लाइन पे आने वाला है एक्सेप्शन। अगर इस लाइन पे एक्सेप्शन आ गया डेट मीन्स नीचे की लाइन नहीं चलेगी, सेकेंड एक्सेप्शन लाइन चलना ही नहीं है। इसी तरीके से थर्ड वाली लाइन भी यहाँ पर नहीं चलेगी। लेकिन हम क्या चाहते हैं कि जितने भी कोड है ये सारे कोड चलना चाहिए। अगर एक फर्स्ट लाइन के अंदर ही एक्सेप्शन आ गया डेट मीन्स सेकेंड लाइन चलेगी ही नहीं, थर्ड लाइन चलेगी ही नहीं, जबकि हमको सभी लाइंस को एग्जीक्यूट करना है। तो सबसे अच्छा तरीका क्या है कि जो एक्सेप्शन वन वाला कोड है इसके अंदर भी ट्राई ब्लॉक का यूज़ कर लो, एक्सेप्शन टू वाले कोड के अंदर भी ट्राई ब्लॉक का यूज़ कर लो, और एक्सेप्शन थ्री वाले कोड के अंदर भी ट्राई ब्लॉक का यूज़ कर लो। अगर हम मल्टीपल ट्राई का यूज़ नहीं करेंगे डेट मीन्स जब फर्स्ट टाइम एक्सेप्शन आएगा तभी हमारा कोड रुक जाएगा, बाकी में कोड चलेगा ही नहीं। अब किस तरह से ये हम देखते हैं बेसिक प्रोग्राम्स की मदद से। सो, यहाँ पर हम एक क्लास बनाते हैं, उस क्लास को नेम दे दिया 46। क्लास हमने बनाई है, मेन फंक्शन भी हमको पुट करना पड़ेगा, पब्लिक स्टैटिक वाइड मेन। ये मेन फंक्शन हमारा बन के रेडी है।
अब यदि हम मेन फंक्शन के अंदर देखें, हमें यूज़ करना है Nested Try, क्या कि यूज़ कैसे किया जाता है। सो, उसके लिए हमको मल्टीपल एक्सेप्शंस भी लाना पड़ेंगे, तभी हम Nested Try का यूज़ करेंगे। ओके, तो यदि हम लोग यहाँ पर देखें एक अरे हम बनाते हैं ए नाम का, ए के अंदर मैंने दे दिया वैल्यूज़ वन टू एंड थ्री। सो इसका मीनिंग क्या है, इंडेक्स नंबर जीरो पे वन है, इंडेक्स नंबर वन पे टू है, इंडेक्स नंबर टू पे थ्री है। और हम यहाँ पे क्या करते हैं, जो अरे वन की वैल्यू है, ओके, इंडेक्स नंबर वन पे, इसको हम रिप्लेस कर देते हैं इंडेक्स नंबर थ्री की वैल्यू डिवाइडेड बाय जीरो से। हमें पता है कि यहाँ पर जो भी वर्क हमने किया है इससे एक एक्सेप्शन आने वाला है। मैथमेटिक्स में यदि हम लोग देखें किसी भी नंबर को अगर जीरो से डिवाइड किया जाए तो वो अरिथमेटिक एक्सेप्शन देता है। ओके, इस प्रोग्राम को मैं सेव करता हूँ, डी ड्राइव में गए, यहाँ नेम दे दिया forty six dot Java, command prompt को ओपन किया, डी ड्राइव में गए, java c forty six dot Java, then Java forty six. यदि हम देखें तो हमको यहाँ पर एरर दिखाई दे रहा है array index out of bound. Okay, जबकि मैंने क्या कहा था कि हमको अरिथमेटिक एक्सेप्शन आने वाला है, बट यहाँ पर कौन सा एक्सेप्शन आ रहा है, array index out of bound exception. ये कब आता है, यदि हम लोग देखें तो यहाँ पर इंडेक्स नंबर कौन कौन से हैं, zero, index number one and index number two. But हमने यहाँ पर क्या यूज़ किया है कि इंडेक्स नंबर वन को हमने इनिशियलाइज किया है index number three divided by zero, but यहाँ पर इंडेक्स नंबर थ्री तो है ही नहीं। डेट मीन जहाँ पे हमको अरिथमेटिक एक्सेप्शन आने वाला था, साथ में एक और एक्सेप्शन आ गया, वो है array index out of bound. अब अगर मैं थ्री की जगह यहाँ पे टू रख दूँ तो वो वाला एक्सेप्शन नहीं आएगा। अब कौन सा एक्सेप्शन आना चाहिए, अरिथमेटिक एक्सेप्शन। अब यदि हम देखें हमें कौन सा एक्सेप्शन मिल रहा है, अरिथमेटिक एक्सेप्शन। इसका मीनिंग ये है कि एक प्रोग्राम के अंदर एक से ज़्यादा एक्सेप्शन हो सकते, ये डिपेंड करता है कोड पे। डेट मीन्स हमको मल्टीपल ट्राई ब्लॉक का यूज़ करना पड़ेगा। ओके, सो इस लाइन से हमको कौन सा एक्सेप्शन मिल रहा है, अरिथमेटिक। अब मैं यहाँ पर एक लाइन और देता हूँ, that is system dot out dot print L N.
यहाँ पर हम लोग प्रिंट कर देते हैं ए थ्री को। इंडेक्स नंबर थ्री तो है ही नहीं। हमें पता है कि कौन सा एक्सेप्शन आने वाला है, array index out of bound, because यहाँ पर अरे का इंडेक्स नंबर जीरो है, वन है और टू है, लेकिन इंडेक्स नंबर थ्री यहाँ पे नहीं है। That means array index out of bound exception आने वाले हैं। अब हमारे कोड में दो एक्सेप्शन है। अगर मैं इस लाइन को देखूँ तो अरिथमेटिक एक्सेप्शन, अगर मैं इस लाइन को देखूँ तो array index out of bound exception. हम इस प्रोग्राम को सेव करते हैं। अब यदि हम देखें तो हमें कौन सा एक्सेप्शन दिखाई दे रहा है, ओनली अरिथमेटिक दिखाई दे रहा है। हमको array index out of bound वाला एक्सेप्शन यहाँ पे शो नहीं हो रहा है। इसके पीछे कारण क्या है? इसके पीछे कारण ये है कि जब ये लाइंस के अंदर ही एक्सेप्शन आ गया तो इसके नीचे वाली लाइन एग्जीक्यूट ही नहीं होगी। अभी कुछ देर के लिए मैं इस लाइन को डिलीट कर देता हूँ, अगेन प्रोग्राम को सेव करता हूँ। अब अरिथमेटिक वाले एक्सेप्शन की लाइन को हमने हटा दिया है। अब सिर्फ एक ही लाइन है, वो कौन सी है, अरे इंडेक्स वाली। अब यदि हम देखें तो एक्सेप्शन कौन सा है, array index out of bound exception है। ओके, मीन्स ये बात तो क्लियर होगी कि इस प्रोग्राम के अंदर दो टाइप्स के एक्सेप्शन है। अगर फर्स्ट एक्सेप्शन चल गया तो दूसरा लाइन चलेगी ही नहीं। लेकिन हम क्या चाहते हैं कि दोनों लाइंस एग्जीक्यूट होना चाहिए और दोनों के अंदर चेक होना चाहिए एक्सेप्शन है कि नहीं है। अब इसके लिए मैं यहाँ पे यूज़ करता हूँ ट्राई ब्लॉक का। ट्राई का हमने यूज़ किया और नीचे हमने यूज़ किया कैच का। दिखती बात, अगर ट्राई का यूज़ करना है तो कैच का यूज़ भी करना पड़ेगा। ठीक, अब दो एक्सेप्शन है। अब मैं कौन सी क्लास को कॉल करूं, अरिथमेटिक को कॉल करूं यहाँ पे कि index array out of array index out of bound को कॉल करूं। तो मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, सिर्फ एक्सेप्शन क्लास को मैंने कॉल किया, बस एक्सेप्शन ई करके। ना मैंने यहाँ पर अरिथमेटिक एक्सेप्शन शो किया, ना array index out of bound वाला एक्सेप्शन शो किया, क्योंकि यहाँ पर एक ही क्लास का नेम देना है हमको, दोनों क्लासेस का नेम हम नहीं दे सकते। तो हमने पेरेंट क्लास का नेम दे दिया, दैट इज एक्सेप्शन, और इस ऑब्जेक्ट को हम प्रिंट करवा देते हैं। ई को हमने यहाँ पे प्रिंट करवा दिया। सेव किया, रन करते हैं, Java C forty six dot Java, then Java forty six. यदि हम देखें तो कौन सा एक्सेप्शन मिल रहा है, अभी भी अरिथमेटिक वाला एक्सेप्शन ही मिल रहा है। डेट मीन्स ये वाली लाइन एग्जीक्यूट ही नहीं हुई जिसके अंदर array index out of bound वाला एक्सेप्शन है। अब मैं इस लाइन को ऊपर की तरफ कर देता हूँ, अरिथमेटिक वाली को नीचे कर देता हूँ। अब अरिथमेटिक एक्सेप्शन से ऊपर कौन सी लाइन है, array index out of bound वाली। अब मैं इस प्रोग्राम को सेव करता हूँ।
अब यदि मैं देखूँ तो कौन सा एक्सेप्शन आ रहा है, array index out of bound वाला, अरिथमेटिक वाला नहीं आ रहा है। तो इसका मीनिंग क्लियर है कि जो लाइन ऊपर लिखी गईगी उस लाइन का एक्सेप्शन ही शो होगा, नीचे वाली लाइन का एक्सेप्शन शो नहीं होगा। तो इसका मीनिंग ये है कि जो ट्राई ब्लॉक है इसके अंदर मैं एक और ट्राई ब्लॉक का यूज़ करूँगा। इस ट्राई ब्लॉक के अंदर मैंने रख दिया अरिथमेटिक वाला एक्सेप्शन, और यहाँ पर जब कैच ब्लॉक को कॉल किया तो कैच ब्लॉक के अंदर मैं कौन सी क्लास को यूज़ करूँगा, अरिथमेटिक एक्सेप्शन वाली क्लास। अरिथमेटिक एक्सेप्शन के लिए मैंने ऑब्जेक्ट बना लिया ए ई नाम का, और यहाँ पर हम लोग प्रिंट करवा लेते हैं system dot out dot print L N. A E नाम के ऑब्जेक्ट को मैंने यहाँ पे प्रिंट करवा दिया। ठीक है, मीन्स एक जो ट्राई ब्लॉक का यूज़ किया हमने वो किसके लिए किया है, जहाँ पे अरिथमेटिक एक्सेप्शन आने वाला है। ठीक, और ये कैसा ट्राई है, Nested Try. ओके, तो अभी हमने क्या किया, हमने ट्राई ब्लॉक के अंदर एक और ट्राई ब्लॉक लगाया और उसमें जिस कोड के अंदर अरिथमेटिक एक्सेप्शन आने वाला था उसको पुट कर दिया। अब हमें क्या करना है कि एक और ट्राई यहाँ पे यूज़ करना है उस कोड के लिए जिसके अंदर array index out of bound error आने वाला है। एक ट्राई का हम यहाँ पे और यूज़ करेंगे। ओके, और अरे इंडेक्स वाला एरर जिसके अंदर आएगा उसको हमने इस ट्राई के अंदर रख दिया, और साथ में हमको इस ट्राई के लिए कैच का भी यूज़ करना पड़ेगा। इस बार हमको पता है कि एरर कौन सा है, array index out of bounds exception. इसके लिए हमने ऑब्जेक्ट बना लिया ए आई ओ बी। यहाँ पे ऑब्जेक्ट को प्रिंट कर देते हैं system dot out dot print L N. यहाँ पर हमने प्रिंट कर दिया A I O B. That means try block के अंदर हमने दो Nested Try का यूज़ किया है। ये कोड देख के हमको क्लियर हो रहा है। ओके, एक मेन ट्राई यहाँ पर है, इसके अंदर एक Nested Try block यहाँ पर है, अनदर Nested Try block यहाँ पर है। अब हमको ये देखना है कि क्या दोनों कोड चलेंगे, वो वाला कोड भी चलेगा क्या जिसमें अरिथमेटिक एक्सेप्शन आ रहा है, और वो वाला कोड भी चलेगा क्या जिसमें array index out of bound वाला एक्सेप्शन आ रहा है। मैं इस प्रोग्राम को सेव करता हूँ। कमांड प्रॉम्प्ट को ओपन किया, Java C forty six dot Java, code compile हो गया, कोई एरर नहीं। 46 कोड रन भी हो गया। अब यदि मैं देखूं तो अरिथमेटिक एक्सेप्शन वाला कोड भी चल गया, array index out of bound वाला एक्सेप्शन वाला कोड भी चल गया। तो आई थिंक यहाँ पर आपको क्लियर हो गया होगा कि Nested Try की ज़रूरत क्यों पड़ती है। जब हमको ऐसा लगे कि मोर देन वन लाइंस के अंदर, मोर देन वन कोड के अंदर एक्सेप्शन आने वाला है, ओके, और आपको सभी लाइंस को एग्जीक्यूट करना है, उस समय हम क्या करते हैं, Nested Try का यूज़ करते हैं। नेक्स्ट लेक्चर में हम एक्सेप्शन हैंडलिंग को कंटिन्यू करेंगे और वहाँ पर हम डिस्कस करेंगे फाइनली ब्लॉक के बारे में कि फाइनली ब्लॉक का एक्सेप्शन हैंडलिंग में कैसे यूज़ होता है। आई होप आपको आज का लेक्चर क्लियर हुआ होगा। Thank you, thank you for watching.